जो लगी प्यास तो उस प्यास को गंगा कर दे दुश्मनों के दिलों में खौफ से दंगा कर दे ऐ मेरे प्यारे वतन जाने लुटा दू तुझ पर मेरे मौला मिरिया चल को तिरंगा कर दे बहुत बहुत धन्यवाद मैं पहले नंबर पे उम्र में सबसे छोटे कभी और पहली बार वो देवास काविपाट करने आये हैं उनके पिताश्री का बड़ा लगाव रहा देवास से और देवास में उने बड़ा मान सम्मान मिलता रहा आज उनके बेटे को आपको आशिरवात देना है कि ये यशश्वी हो, दिगविजय हो किसी भी इस्तिती में दिगविजय सिंग ना हो क्योंकि ये आशिरवात केवल देवास की जनता दे सकती है में रितुराज गुजर से निवेदन करना चाहता हूँ एक बार जरा जोड़दार तालियां बजाईए कि वे आएं और अपने कावेपाट से शुरू करें मा वाग वागेश्वरी मा स्रसुति को प्रणाम करता हूँ भारत माता को प्रणाम करता हूँ मंच पर उपस्थित ओज के शिखर पूरुष आदरनी विनिजी चोहान और हमारे मालवा की शान आदरनी शशिकान जी आदव को प्रणाम करता हूँ मेरे सभी साथी बड़े भाईयों को प्रणाम करता हूँ आप सब प्रभुद जनों को प्रणाम करते हुए चार पंक्तिया अपने पिता को प्रणाम करते हुए अपने पूजा की अपनी साधना की रखना चाहता हूँ उससे आपको जूडने का प्रयास करता हूँ पिता को बात में करना पहले गोरी माता को भी प्रणाम करोने तो फेमेंट यहीं से कटना है कि मन की शुद्धी से बढ़कर कोई उरत नहीं होता, आच रन से बढ़कर कोई उरत नहीं होता, और दुनिया में जाने की जरूरत क्या है, माता पिता के चर्णों से बढ़कर कोई तिर्थ नहीं होता, मालवा का बेटा हूँ, इन सभी अतिति कवियों के स्वागत में चार प कि दूर दूर से पधारे अतितियों को मालवा की मीठी मनुहार से मनाई ये आज की तारिक इतिहास में अमर हुई आजादी के नारों से गगन को गुंजाई ये और भारती के पेटे आप स्रम के साधक सभी इसने ओर सरद्दा के सुमन में का इसे और का इते एक बार जोर दार तालियां बजाएए एक बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का जो प्यार मुझे मिला उसके लिए मैं भीभूत हूँ आज पूरा देश हमारे आधर निये शाशिकान जी ने बताया पूरा देश आनंद विभूर है पूरा देश खुश्या मना रहा है और आज तो हम विशेश परू मना रहे हैं भारत दिवस तब एक देश भख्त कवी जो महसूस करता है वो आपके बीच रखना चाहता हूँ हमारे भीच में ओच के और सबसे ससत्यांस्ताक्षर आज हमारे बीच में है विनिजी चोहान जो क्रोध की भाषा बोलते हैं जो आक्रोष की भाषा बोलते हैं लेकिन एक कव की पेरवी करे ऐसे नमक हरामियों के शीष काट लेंगे हम और आज जो यग्गी की पूर्ण आहुती हुई उसमें कुछ शब्द पुष्प कुछ आहुती में भी देना चाहता हूं कि मोदी जी पीछे मत हड़ जाना जनता साथ तुमारे हैं वंदे मातरम गी साथ में जय हिंद के नारे हैं जो गद्धारी करे वतन से ऐसी जीव उखार दो और अमर तिरंगा उगरवात के सीने पर अबगार दो तो केसर की क्यारी में केसर की क्यारी में आतंक नहीं पलने तो अब क्या किया और क्या करना है कश्मीरी पंडितों को उनका अधिकार दिलाया है तुमने धारा 370 का भी शाप मिटाया है तुमने तो अब घाटी को उगरवात से मुक्त करना है तुमको और भारत के नक्षे में प्रण पुरा कश्मीर जोड़ना है तुमको और भारत के नक्षे में पुरा कश्मीर जोड़ना है तुमको लेकिन इस पर जो उचलकूत मचा रहे हैं जो लोग हिंदु मुसल्मान की बात करके जो लोग जादपात की बात करके जो लोग कश्मीरियत की बात करके हमारे युवाओं को भड़काना चाहते हैं, उनसे चार पंक्तिया कहना चाहता हूं, अपने पिता ने जो मुझे संस्कार दिये, वो संस्कार आपके वीच रखना चाहता हूं. कि हिंदुवा मुसलमान सिखवा इसाई भाई पंथ की संकिर्णता को तोड़ आगे आईए, जननी वा जन्म भूमी स्वर्ग से महान होती, एक साथ मील वंदे मातरम गाईए, और मित्रता की क्यारियों में प्रेम के प्रसून खिले, सत्रूता के सूल साथ बेठ के हटाईए, मात्र भूमी की वंदना के गीत गाउंगा में तालियां बजा के आप होसला बढ़ाईए, तालियां बजा के आप होसला बढ़ाईए, क्या है भारत भूमी चार पंक्तियों में आपके बिच रखता हूँ, भारत भूमी वह भूमी है जहां देउता भ्रमन करे, भारत भूम होती है रनचंडी के चित्रों की घर घर में पूजा होती है रनचंडी के चित्रों की तो काल अभी जी से थर थर का पे इस देश में वो महाकाल है और सिंहों के जो दाद गिने वो इस माटी का लाल है और क्या शोरी गाता है हमारी हम तो उनके वनसज हैं जो सखा सिंह के होते ह और हमारे व्रध पितामा सरसया पर सोते हैं रे गांडिव धारी अर्जुन से हां गांडिव धारी अर्जुन से यहां कोई सिपाही कम नहीं रामकृष्ण का देश उजाडे बना भी वो बम नहीं रामकृष्ण का देश उजाडे बना भी वो बम नहीं अकेला अभी नंदन पूरा पाकिस्तान हिल गया था खून से सना हुआ चेहरा लेकिन जो सीह जैसी दहार जब उसने लगाई पूरा पाकिस्तान हिल गया तब चार पंक्तियां उसके सम्मान में पढ़ना चाहता हूं सवा अरब हिंदुस्तानी के विजय मंत्र का बंदन है और दुश्मन के घर में घुषकर उसकी व्कात बताए वीर अभिनंदन तुम्हारा शष्चत अभिनंदन है और यह धारा 370 हटाने की नियुग तो उस दिन रख दी गई थी जब हमारे fighter plane पाकिस्तान के और उडान भल थी तब जो दुनिया को हमने उस दिन सर्जिकल स्ट्राइक करके संदेश दिया कि चंडी के श्रंगार में हमको मुंड सजाना आता है लाशों के बदले लाशों के जुंड लगाना आता है और दुनिया ये ना समझे, हेवानों से हारेगा, ये बिलकुल नया भारत है, घर में घुश के मारेगा, ये बिलकुल नया भारत है, घर में घुश के मारेगा, ये बिलकुल नया भारत है, घर में घुश के मारेगा, और चार पंक्तियां अभी कुछ, तो तिन दिन पहले उस चोरी चोरी घुस आना मू की खा के भाग जाना केसी संसकरती है तेरी केसे संसकार है तो बार बार घुसता है सिह की गुफा के मुख का है भूल जाता की तुमा मोली शियार है और चवनी चुकाने की तो ख्षमता नहीं है तेरी लोगों से लेले तका है लाखो का उधार है कैस तेरे बम और कैसी तेरी मिसाइले तु घुटनों के बल भागा तीन तीन बार है। तिनों के बल भागा तीन तीन और जब तक बकरुदीन ओवेसी कोई भाशन नहीं देता जब तक जब तक कुछ उठपटांग नहीं बोलता देश के बारे में जब तक उसको पेट में रोटी हजब नहीं होती तब चार पंक्तियां उसको देना चाहता हूं देश के गदार जो भी देश में ही पल रहे इनके देश द्रोही रक्त को नी चोड़ देना चाहिए अपनी ही जननी की आन पे जो उठती हो एसी शर्महीन आखे फोड़ देना चाहिए तो एक ताको खतरा हो जीन के जहर से भी एसे जहर हीले दात तोड़ देना चाहिए और भ झाल, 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 झाल